नमस्कार, मैं हूं कृष्णानंद सिंह और आप देख रहे हैं YouTube channel education portal Krishna. आज के इस वीडियो में हम लोग elementary mathematics के कुछ वस्तुनिष्ठ प्रश्न का अध्ययन करने वाले हैं। Elementary mathematics कहने का अर्थ हो गया कि प्रारंभिक गणित। इस परीक्षा के लिए जो प्रारंभिक गणित निर्धारित किया गया है उसी से रिलेटेड ज्यामिति चैप्टर का कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न का अध्ययन करने वाले हैं। यह प्रश्न कितना आपके लिए हेल्पफुल होगा, कमेंट के माध्यम से इसकी जानकारी आप ज़रूर देंगे। और चैनल पर यदि आप पहली बार हैं तो परीक्षा की तैयारी के लिए चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लेंगे। वीडियो अच्छी लगने पे लाइक भी करेंगे। आपका कमेंट का हमें इंतज़ार रहेगा कि इस प्रकार का प्रश्न बनाना मेरे लिए कितना सार्थक जा रहा है। आप कमेंट के माध्यम से ज़रूर जानकारी देंगे। चलिए हम लोग अधिक समय नहीं गंवाएंगे, पहले प्रश्न की शुरुआत करते हैं। पहला प्रश्न आपके समक्ष है, किसी सरल रेखा पर बिंदु होते हैं, यानी कोई एक सरल रेखा, सपोज कीजिए कि मैं मैंने यहाँ पे एक सरल रेखा खींची, ए और बी एक सरल रेखा है, तो इस पे कितने बिंदु यानी कितने पॉइंट्स होते हैं। ऑप्शन है एक बिंदु, दो बिंदु, शून्य बिंदु, अनंत बिंदु। आप कमेंट के माध्यम से इसकी जानकारी दें कि यदि एक हम सरल रेखा खींचते हैं तो उस पे कितने पॉइंट्स यानी कितने बिंदु हो सकते हैं। तो इसका राइट आंसर होगा अनंत बिंदु होंगे। यह जो सरल रेखा मैंने खींचा इस पे बहुत सारे बिंदु मिल करके इस सरल रेखा का निर्माण हुआ है, तो अनंत बिंदु होगा। ऑप्शन नंबर डी आपका सही है। इसके बाद अगला प्रश्न है दूसरा नंबर, किसी बिंदु से कितनी रेखाएं खींची जा सकती है। यहाँ पे देखिए एक बिंदु मैंने लिया, यहाँ पे एक डॉट पॉइंट लिया, डॉट लिया, तो इसमें कितनी रेखाएं खींची जा सकती है। तो इस बिंदु पे यदि हम रेखा खींचें, इससे होकर के जाने वाली रेखाएं, तो इस प्रकार से जितनी भी रेखाएं हम खींचना चाहें खींच सकते हैं। तो ऑप्शन क्लियर हो गया होगा कि एक बिंदु से अनंत रेखाएं खींची जा सकती है, यानी कि अनंत रेखाएं इस बिंदु से होकर के जा सकती है। तो ऑप्शन आपका सी सही हो गया। इसके बाद अगला प्रश्न है तीसरा नंबर, दो अलग-अलग रेखाएं यानी कि दो अलग-अलग रेखाएं अधिक से अधिक कितने बिंदु पर प्रतिच्छेद कर सकती है।
प्रश्न यही आपका है, फिर से हम लोग प्रश्न को पढ़ लें कि दो अलग अलग रेखाएँ अधिक से अधिक कितने बिंदु पर प्रतिच्छेद कर सकती है। तो एक रेखा हमने ऐसे लिया, एल रेखा, उसके बाद दूसरी रेखा इसी से प्रतिच्छेद करती हुई जा रही है, यह एम रेखा हो गई। तो दो अलग अलग रेखा, एक एल रेखा लिया, दूसरी एम रेखा लिया, तो अधिक से अधिक कितने बिंदु पर प्रतिच्छेद किया। यदि यहाँ पे एक ही रेखा यह लिए और दूसरी रेखा यह लिए, तो यह जो पॉइंट बना कितने बिंदु पर यह प्रतिच्छेद किया। स्पष्ट है कि यह एक होगा, दो होगा, तीन होगा या तो फिर अनंत हो जाएगा। तो एक बिंदु पर प्रतिच्छेद कर रही है इस ओ बिंदु पर, तो आपका राइट आंसर ए होगा। इसके बाद अगला प्रश्न है चौथा नंबर, दो अलग अलग बिंदुओं से होकर, दो अलग अलग बिंदुओं से अधिक से अधिक कितनी अलग अलग रेखाएँ गुजर सकती है। दो अलग अलग बिंदु लेंगे, एक बिंदु यहाँ पे ले लिए, सपोज कीजिए कि यह ए बिंदु है, दूसरा बिंदु यहाँ पे ले लिए बी, तो दो अलग अलग बिंदु से, एक बिंदु ए दूसरा बिंदु बी, तो अधिक से अधिक कितनी अलग अलग रेखाएँ गुजर सकती है। तो दो बिंदु को यदि आप मिलाएँगे या इससे होकर के यदि एक रेखा खींचेंगे तो एक ही रेखा जाएगी। तो क्लियर है कि राइट आंसर आपका ए होगा, यानी एक ही रेखा जाएगी, दो अलग अलग बिंदु से अधिक से अधिक एक रेखा ही जा सकती है। अगला प्रश्न है चौथा के बाद पांचवा में हम लोग आ चुके हैं। पांचवा प्रश्न है, एक्स डिग्री वाले पूरक कोण का मान होगा, यानी एक्स डिग्री यह कोण दिया हुआ है, इसका पूरक कोण का मान पूछा जा रहा है। तो पूरक कोण कहने का अर्थ हो गया दो कोणों का योगफल 90 डिग्री होना चाहिए, यानी कि दो कोणों का योगफल 90 डिग्री होना चाहिए। तो इस स्थिति में यदि एक कोण आपका x degree है तो दूसरा पूरक कोण के लिए 90 में आपको x घटाना होगा। तो देखिए ऑप्शन ए ही आपका सटीक बैठता है, ऑप्शन ए सही हो गया। इसके बाद अगला प्रश्न है छठा नंबर, 22 डिग्री के 22 डिग्री के कोण का, यहाँ पे कोण इसको पढ़िएगा, 22 डिग्री के यानी कि 22 डिग्री के कोण का पूरक कोण का मान कितना होगा। तो पूरक कोण एक हो गया आपका 22 डिग्री, दूसरा पूरक कोण के लिए 90 में से आपको 22 घटा देना है। तो इस प्रकार से आ, आठ यानी छः अड़सठ डिग्री होगा। तो ऑप्शन नंबर ए ही आपका सही हो जाएगा, अड़सठ डिग्री। इसके बाद अगला प्रश्न है सातवां नंबर, पचास डिग्री पचास डिग्री के कोण का संपूरक कोण। तो सबसे पहले हम लोग संपूरक कोण समझ लें कि यदि दो कोणों का योगफल आपका 180 डिग्री हो रहा है तो वैसे दोनों कोणों को संपूरक कोण कहेंगे। तो एक आपका 50 डिग्री दिया हुआ है, एक 50 डिग्री है, तो दूसरा संपूरक कोण क्या होगा, 180 में से आपको 50 माइनस कर लेना है तो 130 डिग्री होगा। तो राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर बी होगा। इसके बाद अगला प्रश्न में चले आठवां नंबर, वह कोण जो अपने संपूरक कोण के बराबर है, वह कोण जो अपने संपूरक कोण के बराबर है, तो संपूरक कोण के बराबर है, तो संपूरक मतलब हो गया 180 डिग्री, दो कोणों का योगफल। तो यदि एक कोण 90 डिग्री हो तो दूसरा निश्चित रूप से 90 डिग्री ही होगा, तभी ना दोनों जुट करके 180 डिग्री होगा। तो राइट आंसर आपका 90 डिग्री होगा, ऑप्शन नंबर ए होगा। अगला प्रश्न है नौ नंबर, यदि दो पूरक कोण आपस में समान हो। अब देखिए यहाँ पे पूरक कोण बताया गया है, यदि दो पूरक कोण यदि दो पूरक कोण आपस में समान हो तो प्रत्येक कोण क्या होगा, यानी प्रत्येक कोण होगा। तो पूरक कोण में दो कोणों का योगफल 90 डिग्री होना चाहिए और संपूरक में 180 डिग्री होता है। तो यहाँ पे पूरक पूछा गया है तो पूरक में 90 डिग्री होना चाहिए। तो इस प्रकार से आपस में दोनों समान होने की स्थिति में इसको दो भागों में बांट दीजिए, 45 और 45 होगा, तो ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है दस नंबर, यदि दो कोणों की मापों का योगफल 180 डिग्री हो तो उन्हें कहा जाता है। वही प्रश्न पुनः आया हुआ है जिसकी चर्चा हम लोग पीछे किए थे पिछले प्रश्न में। यदि दो कोणों की मापों का योगफल 180 डिग्री हो तो उन्हें क्या कहा जाता है, तो 180 डिग्री वाले संपूरक कोण कहलाता है, 180 डिग्री वाले संपूरक कोण। तो ऑप्शन नंबर बी आपका यहाँ पे सही हो जाएगा।
अगला प्रश्न है ग्यारह नंबर, यदि दो कोणों की मापों का योगफल 90 डिग्री हो। अब देखिए फिर इसकी चर्चा हुई है वही प्रश्न की, यदि दो कोणों की मापों का योगफल 90 डिग्री हो तो क्या कहलाता है? तो 90 डिग्री वाले हम लोग पढ़े थे कि यह पूरक कोण होता है और 180 डिग्री वाला संपूरक कोण, तो यह ऑप्शन नंबर ए आपका सही हो जाएगा। इसके बाद आगे चलिए, अगला प्रश्न बारह नंबर, यदि कोई किरण, इसको थोड़ा सा छोटा करते हैं, यदि कोई किरण किसी रेखा पर आधारित हो तो इस प्रकार बने दो आसन्न कोणों का योगफल क्या होगा? तो इसे समझने के लिए हम लोग थोड़ा सा जो ज्योमेट्री की किरण आरेख है उसको खींचते हैं। यदि कोई किरण एक रेखा पर, यह रेखा हो गई, इस पे एक किरण इस प्रकार से आती है, तो इस प्रकार बने दो आसन्न कोणों का योगफल, एक कोण इधर हो गया और एक कोण इधर होगा, तो यह कोण और यह कोण दोनों का यदि हम योगफल करेंगे तो इसका 180 डिग्री होगा। तो ऑप्शन नंबर सी आपका सही है। अर्थात यदि इसे कोण में इंगित करें, ए ओ बी बी ओ, इसको सी कहिए, तो ए ओ बी यानी कि कोण ए ओ बी प्लस कोण B O C, B O C equal to 180 degree होगा। आगे चलिए, अगला प्रश्न है तेरह नंबर, यदि दो रेखाएँ प्रतिच्छेद करे, यदि दो रेखाएँ प्रतिच्छेद करे तो डैश कोण समान होते हैं। यहाँ पे खाली स्थान दिया हुआ है, इसमें फिल करना है। यदि दो रेखाएँ प्रतिच्छेद करे, इस प्रकार से दो रेखाएँ हमने लिया, नहीं इस प्रकार से नहीं होगा, ये समांतर रेखाएँ हो गई। दो रेखाएँ हम लोग इस प्रकार से लेते हैं। यदि दो रेखाएँ, एक रेखा ऐसे ले लिए, एक रेखा इस प्रकार से लिया गया और दूसरी रेखा इस प्रकार से इसको प्रतिच्छेद करती है, तो कौन सा कोण समान होता है? तो इसमें समांतर की बात तो होगी ही नहीं, बहिष्कोण की भी बात नहीं होगी, अंतः भी नहीं बात होगी। तो शीर्षाभिमुख कोण यानी कि इसके सामने का यह और इसके सामने का यह कोण आपस में हमेशा समान होगा, तो ऑप्शन नंबर ए आपका सही हो जाएगा।
इसके बाद अगला नंबर प्रश्न है चौदह में हम लोग आ चुके हैं। यदि एक तिर्यक रेखा, यदि एक तिर्यक रेखा दो समांतर रेखाओं को काटे तो संगत कोण क्या होंगे? इसमें वह फिगर बने, बनेगा जो हम लोग पीछे बना रहे थे। यदि एक तिर्यक रेखा दो समांतर, यह दो समांतर रेखा हो गई एल और एम, इसको एक तिर्यक छेदी रेखा इस प्रकार से काट रही है, तो संगत कोण, संगत कोण कहने का अर्थ हो गया कि इसका संगत कोण यह हो गया और यह आपस में जो संगत कोण है क्या होगा, तो यह निश्चित रूप से समान होगा और इसका एकांतर कोण, इसका यह हो गया एकांतर कोण। यह पार्ट को देखिए, यह एकांतर कोण भी आपस में बराबर होता है और संगत कोण भी आपस में बराबर होगा। ऑप्शन नंबर ए आपका सही होगा। इसके बाद अंतिम प्रश्न है पंद्रह नंबर, छोटा सा इसमें वीडियो में हम लोग कुछ प्रश्न को देखें और एक प्रयोग के तौर पे है, और यदि इस प्रकार के प्रश्न पूछे जाएंगे, यदि इसकी संभावनाएं बनती है वस्तुनिष्ठ प्रश्न की, तो निश्चित रूप से ज्योमेट्री में जो elementary mathematics का या ज्यामिति का पार्ट्स है, ऐसे ही प्रश्न पूछे जाएंगे। अंतिम प्रश्न है, रेखाएं जो एक ही रेखा के समांतर हो परस्पर होती है। यहाँ पे एक दो तीन रेखाएं खींची गई, यह एल एम और यह एन है। यदि एल और एम, यहाँ पे देखिए एल समांतर यदि एम हो, उसके बाद एम समानांतर एन हो, यानी कि यह रेखा इसके समानांतर हो और यह रेखा इसके समानांतर हो, तो निश्चित रूप से एल और एन दोनों आपस में समानांतर हो जाएगी, तो ऑप्शन नंबर ए ही आपका राइट होगा। तो बस आज के वीडियो में हम लोग एक छोटे समय अंतराल में elementary mathematics जो कि ज्योमेट्री का एक पार्ट्स था उसका कुछ प्रश्न देखे। मिलते हैं अगले वीडियो में एक प्रैक्टिस सेट के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।